पूर्व नागपुर के लोगों के लिए एक चिंता बढ़ाने वाली खबर सामने आ रही है। भांडेवाड़ी डंपिंग यार्ड का परिसर अत्यधिक प्रदूषित है। प्रदूषण के सटीक स्तर के बारे में एक संगठन द्वारा किया गया अवलोकन बहुत चौंकाने वाला है। डंपिंग यार्ड में और उसके आसपास धूल प्रदूषण नागपुर में सिविल लाइंस की तुलना में ढाई गुना अधिक है।
पूर्व नागपुर के भांडेवाड़ी परिसर में पूरे शहर का कचरा डंप किया जाता है और अब ये कचरा लोगों के लिए परेशानी का सबब बन सकता है। डरावनी बात यह है कि इस क्षेत्र के निवासियों को 24 घंटे घातक प्रदूषित हवा में सांस लेनी पड़ रही है। Centre for sustainable development CFSD ने 4 दिसंबर से 31 जनवरी तक भांडेवाड़ी डंपिंग यार्ड गेट और डेढ़ किलोमीटर दूर वैष्णव देवी लेआउट पर हवा की गुणवत्ता का परीक्षण किया। परीक्षण के अनुसार डंपिंग यार्ड गेट के पास पीएम 2.5 का स्तर 132.6 माइक्रोन घनमीटर पाया गया, तो वही वैष्णव देवी क्षेत्र में पीएम 2.5 का स्तर 102.60 माइक्रोन घनमीटर पाया गया। इस दोनों ही स्टेशन का औसत 115.63 माइक्रोन घनमीटर है। वैष्णव देवी लेआउट में अंठावन दिनों के ऑब्जर्वेशन में से छप्पन दिनों की वायु गुणवत्ता दूषित पाई गई। इस अवधि के दौरान शहर में महाराष्ट्र प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के एकमात्र वायु गुणवत्ता निगरानी स्टेशन सिविल एरिया में तिरालीस दशमलव अड़तालीस मिलीग्राम क्यूबिक मीटर धूल की मात्रा है।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। अभ्युदय पाइल्स लेजर हॉस्पिटल, लोहार समाज भवन के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।